Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं 2022 में आई हुई body horror movie hatching को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। इसकी IMDb rating 6.2 out of 10 है। ये रॉटन टोमेटो पे 92% फ्रेश है और इसका मेटाक्रिटिक स्कोर 75% है, जो एक मूवी के लिए बहुत ही अच्छा है। इस मूवी में हमको 12 साल की एक बच्ची को दिखाया जाता है जो डेस्परेटली कोशिश कर रही है अपनी डिमांडिंग मदर को प्लीज करने का। जब उसको एक अजीब सा अंडा मिलता है, वो उसको लेके आती है अपने घर और उसको गर्म रखती है जब तक वो हैच नहीं करता, पर उसमें से जो चीज निकलती है वो बहुत ही ज्यादा हॉरिफाइंग है। मूवी की शुरुआत में हमको दिखाया जाता है एक लड़की को जिसका नाम टीनिया है, जो अपने जिम्नास्टिक्स को प्रैक्टिस कर रही होती है जब उसकी माँ वहाँ आती है व्लॉग करते हुए और उसको टिकल करने लगती है। इसके बाद टीनिया अपने फादर के पास जाती है और उनको भी टिकल करने लगती है जब उसकी माँ अभी भी रिकॉर्ड कर रही होती है सब कुछ। जिसके बाद उसका पूरा फैमिली कैमरा के सामने बैठता है और उनको व्लॉग खत्म करते हुए गुड बाय बोलता है। अचानक से उन्हें विंडो पर कुछ आवाज आती है तो टीनिया चेक करने जाती है और उसको दिखाई देता है कि एक फेदर वहां से लटक रहा है। जिसके बाद वो विंडो को खोलती है, तभी एक क्रो अंदर आ जाता है उड़ते हुए और वो घर में रखे हुए कांच के जितने भी डेकोर होते हैं उनको गिराने लगता है। यहाँ पे टीनिया जब टूटे हुए वास के टुकड़ों को उठा रही होती है तब उसका छोटा भाई मटियस उस क्रो को चेस करने लगता है। यहाँ पे मटियस और उसका फादर उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं और उसकी माँ वरी कर रही होती है अपने घर के डेकोर को लेके। इसके बाद वो क्रो जाके शैंडलियर पे बैठ जाता है और जो फिक्चर्स हैं वो टूट जाता है और वो ग्लास टेबल पे आके गिरता है। जिसके बाद वो जो क्रो जमीन पे आके बैठता है और टीनिया उस पे ब्लैंकेट फेंक देती है। यहाँ पे वो अपनी माँ से पूछती है कि क्या वो उस क्रो को बाहर लेके जाए जब उसकी माँ उसके क्रो को मांगने लगती है। जिसके बाद वो तुरंत ही उस क्रो के नेक को स्नैप करके उसको मार देती है और टीनिया ये देख के शॉक हो जाती है। अपने मदर की बात मानते हुए टीनिया जाके उस क्रो को बाहर डस्टबिन में फेंक देती है और जब वो उसका लिड बंद करती है तो वो ये नोटिस नहीं करती कि क्रो की जो विंग्स हैं वो अभी भी फ्लटर कर रहे हैं। आगे हमको दिखाया जाता है कि टीनिया अपने घर के बगल वाले घर के नए बच्चे से मिलती है जिसका नाम रेटा है, जो टीनिया को अपने पेट डॉग के साथ खेलने देती है। मगर वो डॉग जो है वो टीनिया के हाथ को बाइट कर लेता है, जिसकी वजह से रेटा काफी ज्यादा सरप्राइज होती है क्योंकि उसके डॉग ने आज तक ऐसा बिहेवियर शो नहीं करा। अब जब रात होती है तो उनकी माँ मिटायस को गाना सुना रही होती है सुलाने के लिए, मगर वो बार बार डिमांड कर रहा होता है कि वो गाना और जोर से गाएं। जब यहाँ पे मिटायस को वो सेटिस्फाई नहीं करवा पा रही होती अपने गाने से तो टीनिया उनको ज्वाइन करती है गाना गाने में। जिसके बाद वो अपनी माँ के साथ उनके बेडरूम में जाती है जहाँ पे उसकी माँ टीनिया को दिखाती है अपने नए व्लॉग का इंट्रोडक्शन जो डिपिक्ट कर रहा होता है उनकी जो फैमिली है वो परफेक्ट है। जब वो एक क्लिप देख रही होती है जहाँ पे वो प्रैक्टिस कर रही है अपने जिम्नास्टिक्स, उसमें वो नोटिस करती है कि उसका जो फॉर्म है वो थोड़ा सा गड़बड़ है, तो उसकी माँ यहाँ पे बोलती है कि वो उस पार्ट को वीडियो से हटा देंगी। इसके बाद टीनिया यहाँ बताती है कि रेटा उसको इन्वाइट कर रही है उसके घर पे, मगर उसकी माँ कहती है कि वो अपने जिम्नास्टिक्स पे फोकस करे। यहाँ पे जब टीनिया सोने की कोशिश करती है तो उसको काविंग की आवाजें आने लगती हैं बाहर से, तो वो चेक करने जाती है डस्टबिन को, तो उसको मालूम चलता है कि वो जो क्रो है वो वहां से जा चुका है। जिसके बाद वो उस आवाज को वुड्स के अंदर जाते हुए फॉलो करती है और उसको मालूम चलता है कि जो क्रो है वो जमीन पे है और वो सफर कर रहा है।
अब उसको उसके मिजरी से बाहर निकालने के लिए टीनिया उसका सर पत्थर से मार देती है, जिसके बाद उसको एक अंडा दिखाई देता है नेस्ट के अंदर, तो वो उसको अपने साथ घर ले जाती है गर्म रखने के लिए अपने टेडी के पास। आगे हमें दिखाया जाता है कि जिम्नास्टिक का प्रैक्टिस हो रहा है अगले दिन, जहाँ पे टीनिया अपना जो रूटीन है उसका फर्स्ट हाफ एकदम फ्लॉलेसली कर रही है, मगर जो उसका फाइनल फ्लिप है वो नहीं कर पा रही होती है और उसका जो लैंडिंग है वो सही नहीं है। यहाँ पे उसकी कोच उसको बताती है कि वो कम्पीट नहीं कर पाएगी अगर उसका सारा चीज परफेक्ट नहीं है तो। जिसके बाद उसके साथ वाले जो जिम्नास्टिक्स वाले लोग हैं वो उसको इनवाइट करते हैं हैंग आउट करने के लिए, मगर टीनिया यहाँ पे मना कर देती है कहते हुए कि वो रन करने जाएगी। यहाँ पे एक लड़की उसको कन्विंस करने की कोशिश करती है कि वो उसके साथ चले, मगर बाकी सारे वहाँ से चले जाते हैं, कहते हुए कि टीनिया उनके साथ कभी भी हैंग आउट नहीं करती है। इस सारी चीज से अपसेट होके टीनिया भागते हुए घर जाती है और उसको वहाँ पे मालूम चलता है कि उसकी माँ एक रिपेयर मैन को किस कर रही है जिसका नाम है टेरो। उस दिन आगे रात हो जाती है, उसकी माँ जाती है उसके कमरे में और उसको एक आउटफिट देती है कंपटीशन में पहनने के लिए, जिसके बाद वो टीनिया को टेरो के बारे में बताती है कहते हुए कि एडल्ट लोगों के स्पेशल फ्रेंड्स होते हैं। इसके बाद वो अपनी बेटी को बोलती है कि वो इस चीज को सीक्रेट रखे और उसके बाद वो ये भी बताती है कि वो दो दिन के लिए नहीं रहेंगी। जब उसकी माँ वहाँ से चली जाती है कमरे से, उसके बाद टीनिया चेक करती है उस एग को और उसको उसकी हार्ट बीट सुनाई पड़ती है। कुछ दिन बीत जाते हैं और यहाँ पे टीनिया अपने फादर और अपने भाई को बेक करते हुए रिकॉर्ड करती है। जब उनकी माँ वापस आती है तो यहाँ पे उसका भाई उसकी माँ को जाके हग करता है, बट वो पॉइंट आउट करती है कि उसके भाई ने उसको हग करते समय उसके कपड़े को गंदा कर दिया है। जब वो अपने हस्बैंड को ग्रीट करती है तो यहाँ पे वो बोलती है कि उसका बिजनेस ट्रिप काफी अच्छा रहा। बाद में टीनिया यहाँ पे अपने फादर के कमरे में जाती है, मगर उनको कुछ बता नहीं पाती। उल्टा वो ये बोलती है कि उसकी माँ का काफी अच्छा ब्लॉग सेमिनार रहा है। जब वो वापस अपने कमरे में आती है तो वो नोटिस करती है कि वो जो एग है वो और बड़ा हो गया है साइज में, तो वो अपने टेडी बेयर का चेस्ट कट कर देती है जिसके अंदर वो संडे को छुपा सके। अब हमें अगला दिन दिखाया जाता है जिम्नास्टिक वाले प्रैक्टिस वाले दिन का, जहाँ पे टीनिया अभी भी परफेक्ट लैंडिंग नहीं कर पा रही होती, मगर उसकी माँ तब भी उसको चीयर अप कर रही होती है। तभी वहाँ पे रेटा आती है एज अ न्यू स्टूडेंट और वो फ्लॉलेस रूटीन दिखाती है, तो इस वजह से टीनिया की माँ उसको रोकती है घंटों बाद तक प्रैक्टिस के, जिससे कि वो रुक के प्रैक्टिस कर सके, और वो तब तक करवाती रहती है जब तक टीनिया यहाँ पे एकदम सोर और रॉ नहीं हो जाती। यहाँ पे कोच बोलती है कि टाइम हो गया है जिम को बंद करने का, मगर उसकी माँ फिर भी नहीं रुकती जब तक कि टीनिया यहाँ पे अपनी परफेक्ट लैंडिंग को नहीं कर लेती। वापस से टीनिया जब अपने रूम में होती है तो यहाँ पे वो देखती है कि वो एग ग्रो कर रहा है, उसको कंफर्ट करती है वो, और वो खुद भी काफी कंफर्टेबल फील कर रही होती है कि उसके अंदर एक लाइफ फॉर्म ग्रो कर रहा है। यहाँ पे उसकी माँ अपने आप को मिरर में चेक कर रही होती है जब हमको दिखाई देता है कि उसके पैर पे एक स्कार है। एक रात का हमको आगे दिखाया जाता है जहाँ पे टीनिया अपनी माँ के साथ एक व्लॉग को साथ में बैठ के देख रही है, तो उसकी माँ उसको बोलती है कि वो टेरो से प्यार करती है और ये पहली बार है कि उसने ऐसा कुछ फील किया है किसी और इंसान के लिए। यहाँ पे टीनिया रोने तो लगती है, मगर तब भी वो अपनी माँ को बोलती है कि वो इस चीज को अंडरस्टैंड करती है। आगे हमको दिखाया जाता है कि टीनिया अपने एग के ऊपर सर रख के रो रही है जो अब उतना बड़ा हो चुका है जितनी की वो है। जब उसके आंसू उस अंडे पे गिरते हैं तो वो उस चीज को एब्जॉर्ब कर लेता है और वो हैच होने लगता है।
जैसे जैसे शेल हट रहा होता है तभी हम देखते हैं कि एक क्लॉ बाहर आ रहा है जिसमें मेम्ब्रेन है, जिसको देख के टीनिया अपने अलमारी के अंदर जाके छुप जाती है। वो दरवाजे के क्रैक में से देखती है तो टीनिया देख पाती है कि एक बड़ा सा बर्ड पॉप आउट हुआ है उसमें से। यहाँ पे टीनिया अपना आँख बंद करती है और जब वो खोलती है और आसपास देखती है तो उसको दिखाई देता है कि कोई भी नहीं है, मगर वो जैसे ही देख रही होती है तभी एक आँख अलमारी के अंदर पीक कर रहा होता है, जिसके बाद वो चीज विंडो के बाहर जंप कर देती है। जब उसका फादर उसको चेक करने आता है तो टीनिया तुरंत ही जो कवर्स हैं उससे वो छुपा देती है hatching की जो भी रिमेन्स हैं, जिसके बाद वो अपने फादर को बताती है कि एक चिड़िया उसके कमरे के अंदर आ गई थी। अब अगला दिन होता है और वही बर्ड उसके कमरे के अंदर वापस आती है तो यहाँ पे टीनिया थोड़ा सा डर के मारे पीछे हो जाती है, मगर यहाँ पे जब वो नोटिस करती है कि उस बर्ड के हाथ में एक कांच का टुकड़ा घुसा हुआ है तो टीनिया उसको हटाती है। यहाँ पे जब बर्ड चिल्लाता है तो टीनिया अपने आँख को बंद कर लेती है, मगर जो बर्ड है वो देख के लग रहा है कि वो उसकी चीज को कॉपी कर रहा है, जिसके बाद वो बर्ड टीनिया को खुद को पेट करने देता है और वो नोटिस करती है कि बर्ड स्मेल कर रही है तो उसको वो नहलाती है। वो लोग टब में खेल रहे होते हैं कि तभी उसका भाई वहाँ पर आता है जो अंदर आने की कोशिश कर रहा होता है, तो टीनिया दरवाजा ही लॉक कर देती है। अब जब सोने का टाइम होता है तो जो बर्ड है वो रोने लगता है उसके बेड के नीचे, तो टीनिया उसके लिए गाना गाती है। बाद में उसी रात एक डॉगी के बाग करने की आवाज से उनकी नींद खुलती है तो जो बर्ड है वो बाहर चला जाता है। यहाँ पे जब टीनिया की नींद खुलती है तो वो नोटिस करती है कि वो जो बर्ड है वो उसके ऊपर बैठा हुआ है और रेटा का जो डॉग है उसका जो बॉडी है जिसका अब सर नहीं बचा वो उसके पास है। अब इस चीज को देख के टीनिया काफी ज्यादा हॉरिफाइड होके उल्टी करने लगती है, जो वो बर्ड है वो खा लेता है। अब हमें अगले दिन का दिखाया जाता है जहाँ टीनिया उस डॉग की बॉडी को बरी कर रही है, मगर उसका भाई उसको देख लेता है विंडो से। वापस अपने कमरे में यहाँ पे टीनिया उस बर्ड के साइड में सो रही होती है अपने बेड के नीचे कि तभी उसका भाई उसके फादर को साथ में लेके उसके कमरे के अंदर आ जाता है, क्योंकि यहाँ पे उसका भाई उससे अपसेट होता है कि जब उसको बाथरूम यूज करना था तब टीनिया ने उसको करने नहीं दिया। यहाँ पे उसका फादर चीजें ठीक करने की कोशिश कर रहा होता है कि जब वो नोटिस करता है कि खून लगा हुआ है टीनिया के बेड पे तो वो अज्यूम करता है कि टीनिया को शायद पीरियड्स हो रहे हैं, तो वहाँ से उसके भाई को अपने साथ लेके निकल जाता है। अगले दिन का दिखाया जाता है जहाँ टीनिया पेट स्टोर के अंदर है बर्ड फूड को देखती हुई। यहाँ पे रेटा को वो मिलती है जो उससे पूछती है कि क्या उसके पास कोई बर्ड है, जिसपे वो उसको ये बोलती है कि हो सकता है कि वो लोग जल्दी कोई बर्ड को ले आए। यहाँ पे और सारी लड़कियाँ टीनिया को वियर्ड बुला रही होती हैं, मगर रेटा उसके साथ घर जाती है। रास्ते में टीनिया की मदद मांगती है रेटा कुछ पोस्टर्स को चिपकाने के लिए उसके डॉग के मिसिंग होने के बारे में, और जब वो घर आती है तो उसकी माँ उसको नया हेयर ब्रश देती है, मगर उसका भाई अभी भी काफी ज्यादा अपसेट होता है कि उसको कुछ भी नहीं मिला। वो यहाँ पे मिसिंग डॉग का पोस्टर देखता है जो टीनिया ने वहाँ पे छोड़ दिया था और वो देख के वो वहाँ से भागता है और जल्द ही वो जो डेड बॉडी है उस डॉग की उसको लेकर आता है और टीनिया के बारे में जो उसने करा है डॉग के साथ वो बताता है।
मगर उसके पेरेंट्स को लगता है कि उसका भाई यहाँ पे झूठ बोल रहा है तो वो टीनिया को यहाँ गुस्से में धक्का दे के चला जाता है। यहाँ पे टीनिया के रूम में उसको एक शैडो मूव होता हुआ दिखाई देता है तो वो एक मास्क पहनता है और कमरे के अंदर देखने लगता है। और जैसे ही वो बेड के नीचे देखता है, वैसे ही वो बर्ड उसके मास्क को हटा देती है। उसका भाई यहाँ पे डर के मारे पीछे जैसे ही होता है, वैसे ही हम देख पाते हैं कि टीनिया को सीजर्स आने लग गए हैं लिविंग रूम में। जब वो इस चीज से रिकवर करती है तो वो अपने कमरे में भागते हुए जाती है और उसकी माँ उसके साथ होती है जो बेड के नीचे चेक करती है, मगर वहाँ पे उनको कुछ भी नहीं मिलता। मगर यहाँ पे उसकी माँ अभी भी एक अजीब सी स्मेल को नोटिस करती है तो वो उसके अलमारी को चेक करती है। यहाँ पे उसको उसके जिम्नास्टिक्स के जो कॉम्पिटिशन के कपड़े हैं वो खराब मिलते हैं, जिसको देख के वो काफी ज्यादा गुस्सा हो जाती है। मगर यहाँ पे टीनिया नोटिस करती है कि बर्ड छुपी हुई है उसके अलमारी के ऊपर, तो जल्दी से अलमारी को बंद कर देती है। उस दिन आगे शाम में जब टीनिया गुस्सा होती है अभी भी बर्ड से, तो वो उसको गुस्से में अलमारी के अंदर ही ट्रैप करके रख देती है। जब वो बर्ड हल्का सा आवाज करती है तो टीनिया उसको खाना तो देती है, मगर अभी भी वो जो बर्ड है वो हिलती नहीं, तो वो बर्ड फूड को अपने मुंह में चबा के उसके सामने स्पिट आउट कर देती है, जो वो बर्ड खा लेती है। और वो बर्ड को शांत करने के लिए गाना गाने लग जाती है, जिसके बाद वो नोटिस करती है कि धीरे धीरे उस बर्ड के बाल आ रहे हैं, जिसके बाद वो बर्ड एकदम से खांसी करती है और टीनिया को सुनाई पड़ता है अली, तो वो उसका नाम वही रख देती है। आगे हमको दिखाया जाता है कि वो जो बर्ड है वो अलमारी से बाहर आ गई है और वो टीना के कपड़े को पहनी हुई है। वो धीरे से उसके कमरे से बाहर निकलती है और यहाँ पे उसका भाई उसको नोटिस तो करता है, मगर उसको लगता है कि शायद वो टीनिया है। यहाँ पे उसकी बॉडी थोड़ी इंसानों जैसे लगने लगती है, जिसको देख के डर के मारे उसका भाई वहाँ से भागता है। जिसके बाद वो बर्ड उसके माँ के कमरे में जाती है और उसका हाथ पकड़ती है, जिसके बाद वो डिसअपियर हो जाती है। जैसे ही उसकी माँ की नींद खुलती है, उसकी माँ यहाँ पे अपने हाथ पे किसी तरह का फ्लूइड नोटिस करती है और फेदर्स होते हैं जमीन पे, तो अपने हाथ में चाकू लेके घर के अराउंड मूव करने लगती है। यहाँ पे उसको एली की रिफ्लेक्शन दिखाई देती है और वो जैसे ही मुड़ती है उसको देखने के लिए तो उसको वहाँ कुछ भी दिखाई नहीं देता। तभी यहाँ पे मटियस आता है पीछे से और अपनी माँ को हग कर लेता है, जिसको देख के वो काफी ज्यादा सरप्राइज होती है। सारी चीज से काफी ज्यादा वो डरा हुआ होता है और वो कहता है कि टीनिया एक मॉन्स्टर है, मगर उसकी माँ सोचती है कि उसको सिर्फ एक नाइटमेयर आया है। अगला दिन होता है और टीनिया यहाँ पे बर्ड के बालों में एक फ्लावर लगा के उसको ब्यूटीफुल बोलती है और जिम्नास्टिक्स के प्रैक्टिस के दौरान रेटा और टीनिया साथ में मजे भी करते हैं। मगर यहाँ पे देख के लग रहा है कि टीनिया की माँ उसके स्किल्स को लेके काफी ज्यादा खुश है नहीं एज कंपेयर टू रेटा के स्किल्स को। जब वो दोनों बच्चियां साथ में बात कर रही होती हैं तब टीनिया की माँ वहाँ पे जाती है कॉम्प्लीमेंट करते हुए रेटा के स्किल्स को, जिस चीज से टीनिया काफी ज्यादा स्ट्रेस आउट होती हुई नजर आती है। और यहाँ पे वो ये भी बोलती है कि टीनिया को अपने स्किल्स को काफी ज्यादा तरीके से ठीक करने की जरूरत है अगर वो उसको हराना चाहती है तो। यहाँ पे अभी भी हम देख सकते हैं कि जो बर्ड है वो टीनिया के क्लोजेट में लॉक हुई हुई है, जो बाहर निकलने की कोशिश कर रही है। प्रैक्टिस के बाद रेटा घर वापस जा रही होती है वॉक करके कि अचानक उसको काफी ज्यादा अंदर से अनईजी फील होने लगता है कि उसको लगता है कि शायद उसको कोई फॉलो कर रहा है। गाड़ी में टीनिया अपनी माँ को बोलती है कि वो वापस गाड़ी को घुमाए, मगर उसकी माँ उसको नहीं सुनती। यहाँ पे हम देख पाते हैं कि रेटा डर के मारे भागना शुरू कर दी है। थोड़ी देर के बाद वो एकदम से रुकती है और उसको एली दिखाई देता है, मगर वो इस बार इंसानों जैसा दिख रहा है कि तभी अचानक से टीनिया को एक और सीजर आने लग जाता है गाड़ी के अंदर, तो उसकी माँ ब्रेक लगाती है गाड़ी को।
यहाँ पे उसकी माँ उसे कंफर्ट करने की कोशिश करती है, बोलते हुए कि सारी चीजें ठीक है, और वो भी अपनी बताती है कि वो भी नर्वस फील किया करती थी जब वो स्केटिंग कॉम्पिटिशन्स में हुआ करती थी। इसके पहले कि वो लोग वापस घर जाएं, यहाँ पे उसकी माँ सजेस्ट करती है कि वो लोग टेरो के घर पे कुछ टाइम पे रहें, क्योंकि यहाँ पे देख के लग रहा है कि टीनिया अपने घर में रह के काफी ज्यादा स्ट्रेस आउट हो रही है। जब वो वापस अपने बेडरूम में आती है तो उसको यहाँ पे एली तो नहीं दिखाई देता, मगर वो नोटिस करती है कि अलमारी के अंदर उसका बीक रखा हुआ है। अब हमें ब्रेकफास्ट करते हुए सब दिखाए जाते हैं, जहाँ पे टीना की मदर अनाउंस करती है कि वो कुछ दिन के लिए टेरो के घर पे रहेगी, डिस्पाइट कि यहाँ पे टीनिया का फादर उनके सामने ही बैठा हुआ है। यहाँ पे उसका फादर सिर्फ इतना ही बोलता है थोड़ा बहुत कि वो रिस्पेक्ट करता है उसकी माँ जो भी करना चाहे उसको करते हुए, कॉम्प्लीमेंट करते हुए कि वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग विल्ड है। आगे हमको टेरो के घर का दिखाया जाता है, जहाँ पे उसको काफी अच्छे तरह से welcome किया गया है। यहाँ पे एक छोटे से बच्चे की रोने की आवाज आती है तो उसकी माँ जाती है टेरो के बेबी जिसका नाम हेल्मी है, और उसको वो टीनिया से भी इंट्रोड्यूस कराती है, कहते हुए कि उसकी माँ की डेथ हो गई थी जब वो लेबर में थी। आगे हमको दिखाया जाता है कि उस शाम टीनिया काफी ज्यादा अनकंफर्टेबल फील कर रही है एक अलग घर में रहते हुए, जहाँ पे एक बेबी रो भी रहा है। अचानक से वो नोटिस करती है कि एली विंडो पर है, जो काफी ज्यादा लड़की जैसे लगने लग गई है अपने बीक के बिना, जिसको वो अंदर आने देती है उसके बेड में सोने के लिए। अगला दिन होता है जहाँ पे टीनिया की माँ उसके खाने के फोटोज ले रही होती है इसके पहले कि वो खा सके। यहाँ पे टेरो काफी ज्यादा अनकंफर्टेबल लग रहा होता है उसके घर के फोटोज को दुनिया के साथ शेयर करने के लिए। तो यहाँ पे उसकी माँ प्रॉमिस करती है कि वो इस चीज को क्रॉप कर देगी, जिससे कि उसका घर नहीं लगेगा वो। जिसके बाद टीनिया यहाँ नोटिस करती है कि उसकी माँ हेल्मी को काफी ज्यादा छेड़ रही है, जिसके बाद वो अपना सारा ध्यान ब्रेकफास्ट करने पे लगाती है और जल्दी से टेबल भी साफ कर देती है जैसे ही वो खाना गिराती है। यहाँ पे टेरो उसको बोलता है कि खाना गिराना is normal, और उसके बाद वो खुद भी जानबूझ के खाने को स्पिल करता है थोड़ा सा। उनका सुबह डिस्टर्ब हो जाता है जब उसकी माँ को न्यूज मिलती है रेटा के सिचुएशन के बारे में। आगे चल के रेटा को देखने के लिए टीनिया हॉस्पिटल में जाती है और जब वो देखती है कि उसकी चोट काफी ज्यादा बुरी है और उसका एक हाथ मिसिंग है, टीनिया उसको हाथ लगाती है तो रेटा उसको पकड़ के चिल्लाने लग जाती है, जिसकी वजह से टीनिया वहाँ से भागती है। वापस टेरो के घर पे टीनिया रो रही होती है और जब वो एली को देखती है तो वो उससे गुस्से में पूछती है कि उसने रेटा को क्यों चोट पहुंचाया, जिसके बाद वो उसको थप्पड़ मारने के लिए हाथ उठाती है, मगर वो खुद को ही मार लेती है। तो एली यहाँ पे उसको हग करके कंफर्ट करने लग जाती है जब टीनिया रो रही होती है। जब वापस से वो उठती है तो देखती है कि एली काफी ज्यादा उसके जैसे दिखने लग गई है। आगे हमको दिखाया जाता है कि टीनिया यहाँ टेरो के वर्कशॉप पे गई हुई है उसको विजिट करने के लिए, जहाँ पे टेरो उसको बताता है कि उसको टूटी हुई चीजों को ठीक करना पसंद है, जिसके बाद वो उसको बार ग्रिप्स देता है उसके कॉम्पिटिशन के लिए। बाद में यहाँ पे टीनिया खुशी खुशी अपना जिम्नास्टिक के स्किल्स दिखा रही होती है टेरो को, मगर वो जल्दी अपसेट हो जाती है जब वो ठीक से एरियल कार्टव्हील नहीं कर पाती। इस चीज को देख के टेरो काफी ज्यादा वरिड होके उससे पूछता है कि क्या उसको सही में जिम्नास्टिक्स पसंद है, मगर वो जवाब में सिर्फ ये बोलती है कि वो अच्छा स्पोर्ट है। उसको कंफर्ट करने के लिए टेरो वहाँ पे कार्टव्हील करके दिखाता है जो वो खुद भी फेल कर देता है करने में, जिसकी वजह से टीनिया हंसती है।
जैसे ही उसको अली के चिल्लाने की आवाज आती है तो वो भागते हुए जाती है उसको खाना देने के लिए और टेरो उसे फॉलो करता है। टीनिया यहाँ पे दरवाजे को लॉक करने की कोशिश करती है, मगर यहाँ पे टेरो जबरदस्ती उसे खोल देता है। तो टीनिया यहाँ पे दरवाजे के पीछे छुप जाती है उल्टा। यहाँ पे वो देखता है कि एली खाना खा रही है तो उसको लगता है कि वो टीनिया है, तो वो उसको बोलता है कि वो उसकी माँ को बुलाएगा। जैसे यहाँ पे एली टेरो को अटैक करने की कोशिश करती है कि टीनिया दरवाजा बंद कर देती है, मगर टेरो का हाथ रुक जाता है बीच में। यहाँ पे टीनिया स्ट्रगल कर रही होती है जब वो एली को पुश अवे करने की कोशिश करती है, जिसकी वजह से फाइनली टेरो का जो हाथ फंसा हुआ है वो छूट जाता है। बाद में टीनिया यहाँ पे टेरो के पास जाती है जो अपने हाथ पे पट्टी लगा रहा होता है और यहाँ पे उसने अपना सामान को पैक किया हुआ होता है और उसका प्लान होता है कि वो वहाँ से चली जाएगी जिससे कि टेरो उसको आगे देख ना पाए। मगर यहाँ पे टेरो उसको बोलता है कि उसको जाने की कोई जरूरत नहीं है। टेरो यहाँ पे उसको कंफर्ट करते रहता है जब वो उसको बार बार सॉरी बोल रही होती है, सजेस्ट करते हुए कि वो अपनी माँ से इस बारे में बात कर सकती है। मगर यहाँ पे टीनिया प्लीड करने लगती है कि वो इस चीज को सीक्रेट रखें। तो यहाँ पे टेरो उससे पूछता है कि क्या उसका ऐसा बिहेव करना उस कॉम्पिटिशन के बारे में है, मगर यहाँ पे टीनिया यहाँ पे सीधे सीधे जवाब नहीं दे पाती, स्पेशली क्योंकि उसकी माँ वहाँ पर आ गई होती है उसको कॉम्पिटिशन के लिए ले जाने के लिए। बाहर यहाँ पे उसकी माँ उसे फिल्म कर रही होती है प्रैक्टिस करते हुए और उसको परफेक्ट होने के लिए पुश कर रही होती है, जिसके बाद उसको हेल्मी के रोते हुए आवाज आती है और वो उसके पास तुरंत जाती है उसको चुप कराने के लिए। यहाँ पे टीनिया नोटिस करती है कि एली ऊपर से विंडो से देख रही है उसको। यहाँ पे परेशान होकर वो बार बार बोल रही होती है कि वो लोग हेल्मी को साथ ले चले, मगर उसकी माँ मना कर देती है। यहाँ पे हमको आगे कंपटीशन का दिखाया जाता है जहाँ उसकी माँ सारे चीज को लाइव स्ट्रीम कर रही होती है, मगर यहाँ पे उसका भाई प्रिटेंड ही नहीं कर रहा होता खुश होने का। तब तक जो टेरो है उसने हेल्मी को बेड में डाल दिया होता है सोने के लिए, जब एली वहाँ पर स्टॉक करने आती है उसे क्रिप पे। जब यहाँ टीनिया का रूटीन चल रहा होता है तब एली को हम देख पाते हैं कि उसने बेबी के ऊपर एक्स उठाया हुआ है। टीनिया को यहाँ पे सेंस हो जाता है कि एली क्या करने वाला है, तो वो पर्पसफुली अपने आप को ऊपर से नीचे गिरा देती है जिससे कि उसके हाथ में चोट लग जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पे एली को भी दर्द महसूस होता है और वो एक्स गिरा देती है। तभी वहाँ पे टेरो बेडरूम के अंदर आता है जिससे एली विंडो से कूद के वहाँ से चली जाती है। यहाँ पे टीनिया को बहुत ज्यादा चोट तो नहीं आई होती है, मगर उसकी माँ इस चीज से खुश नहीं होती है क्योंकि कॉम्पिटिशन का रिजल्ट आया होता है उस वजह से। और जब वो लोग वापस से टेरो के पास जाते हैं तो वो तुरंत ही चिल्लाने लगता है टीनिया पे। उसकी माँ यहाँ पे पूछती है कि चल क्या रहा है, तो यहाँ पे फाइनली टेरो बताता है कि टीनिया ने क्या हरकत करी है कुछ ही देर पहले, मगर उसकी माँ बार बार इंसिस्ट करती है कि टीनिया और वो तो अभी जस्ट कॉम्पिटिशन से वापस आए हैं, और उल्टा ये पूछती है कि क्या टेरो बैठ के ड्रिंक कर रहा था। यहाँ पे वो दोनों को हेल में जाने को बोलता है, जिसके बाद वो पॉइंट आउट करता है कि टीना को सीरियस प्रॉब्लम है जो उसकी माँ जिस चीज पे ध्यान नहीं देती, और वो डिसाइड करता है कि वो लोग साथ में अब नहीं रहेंगे। आगे उसी शाम टीनिया की माँ वापस आ जाती है अपनी गाड़ी में अपने सारे सामान को लेके। जब यहाँ पे टीनिया अपनी माँ से बात करने की कोशिश करती है तो उसकी माँ चिल्लाने लगती है और अपना सर इधर उधर मारने लगती है। यहाँ पे उसके नाक से खून आ रहा होता है जिसको वो पोंछती है और उसके बाद वो उसके तरफ मुड़ती है कहते हुए कि टीनिया उसको कम से कम खुश तो रहने दे।
रास्ते में टीनिया यहाँ पे रोते हुए आ रही होती है, मगर उसकी माँ इस बारे में बिल्कुल केयर नहीं कर रही होती। जब वो लोग घर पहुँचते हैं तो टीनिया का फादर उन्हें अंदर welcome करता है और इमीडिएटली वो वरी हो जाता है देख के कि उसकी नाक से खून आ रहा है। मगर उसकी माँ यहाँ पे उसको सिर्फ एक किस करके ग्रीट करती है, कहते हुए कि टीनिया यहाँ पे जोर दे रही थी वापस घर जाने के लिए। वापस टीनिया के बेडरूम में अली को हम देख पाते हैं जो उसके विंडो पे बार बार नॉक कर रही होती है, मगर उसको वो अंदर नहीं आने देती। जब वो नीचे जाके गिरती है घास पे तो अली को नोटिस कर लेता है टीनिया का फादर ये सोचते हुए कि वो टीनिया है। तो यहाँ पे अली धीरे धीरे करके क्रॉल अवे कर जाती है। तब तक हम देख पाते हैं कि टीनिया की माँ अपने ब्रूजेस को कवर कर रही है व्लॉग स्टार्ट करने से पहले, जहाँ पे वो टीना के कॉम्पिटिशन का अपडेट देती है। जब टीनिया उसके पास आती है तो ये चीज से उसकी माँ काफी ज्यादा अपसेट हो जाती है, कहते हुए कि वो स्मेल कर रही है, जिसकी वजह से टीनिया जाती है नहाने के लिए। दूसरी तरफ हम देख पाते हैं कि अली धीरे धीरे क्रॉल करके एक बेडरूम के अंदर आ गई है और वो अलमारी के अंदर जाती है तो उसका फादर उसको वहाँ पे ही रहने देता है। मगर यहाँ पे उसकी माँ उसको बाद में बाहर निकालती है, कहते हुए कि उसको यहाँ पे व्लॉग करने की जरूरत है। अब यहाँ पे वो जिस तरह से दिख रही है इस वजह से टीना की माँ उसकी कंघी करने लग जाती है, मगर वो इतना जोर से कर रही होती है कि उसके हेयर ही उसका स्कल से पुल ऑफ होने लग जाते हैं, जिसकी वजह से अली यहाँ दर्द के मारे चिल्लाने लगती है। यहाँ पे टीनिया की माँ को जैसे ही क्लॉ करने वाली होती है कि टीनिया यहाँ पे भागते हुए आती है और अली को उनसे दूर करती है, जिसको देख के वो काफी ज्यादा उसकी माँ शॉक हो जाती है। जब यहाँ पे अली दोबारा से अटैक करने की कोशिश करती है तो टीनिया उस पर चिल्लाती है और बोलती है कि उसको वहाँ से जाने की जरूरत है। और इस चीज को सुन के वो इतना ज्यादा देर तक चिल्लाती रहती है कि उसके जो चीक्स हैं वो स्नैप कर जाते हैं, जिसके बाद वो वहाँ से भाग जाती है। जब टीनिया की माँ उससे ये पूछती है कि वो क्या चीज है तो टीनिया एक्सप्लेन करती है कि उसने उस चीज को हैच करा था, मगर वो अब चाहती है कि वो वहाँ से चली जाए, ब्लेम करते हुए कि अली की वजह से सब कुछ हो रहा है। यहाँ पे वो उसको कंफर्ट करती है, जिसके बाद वो लोग नाइफ्स लेते हैं अपने हाथों में किचन से, जिसके बाद वो लोग हंट करने जाते हैं अली को। जब उन लोग को कुछ आवाज सुनाई देती है तो वो लोग एक कॉर्नर पे जाके खड़े होते हैं, मगर उनको यहाँ पे सिर्फ उसका भाई दिखाई देता है और उसका फादर। वो यहाँ पे टीनिया की मदर बताती है उन दोनों को कि कोई तो है वहाँ पे जो टीनिया के जैसे दिखाई दे रहा है, जो घर के अराउंड चल रहा है। तो वो दोनों उस चीज के बारे में कुछ सोल्यूशन निकाल रहे हैं। यहाँ पे उसका भाई स्माइल करता है इस बात को कंफर्म करते हुए कि उसने जो चीज देखी थी वो नाइटमेयर नहीं था। यहाँ पे दोनों लोग अलग अलग हो जाते हैं और यहाँ पे टीनिया का फादर जाता है उसके भाई को देखने के लिए और वो दोनों अपने आप को एक कमरे के अंदर लॉक कर देते हैं। जब वो लोग टीनिया के कमरे के अराउंड देख रहे होते हैं तो उसकी माँ को दिखाई देता है कि उसकी अलमारी खाली है, मगर वो जैसे ही मुड़ती है वैसे ही अली उसके पीछे से आती है और उसको पकड़ लेती है, जिसकी वजह से जो उसके हाथ में चाकू है वो गिर जाता है। यहाँ पे अली उसको जमीन पे पकड़ी हुई होती है, मगर जैसे ही वो अपना हाथ चाकू तक लेके जाती है उसके बाद वो उसको इमीडिएटली स्टैब करती है, मगर ये सेम चीज टीनिया को भी फील होता है। यहाँ पे अली को चोट लग गई होती है और टीनिया उससे पूछती है कि उसकी माँ अब क्या करेगी, तो उसकी माँ बोलती है कि वो उस चीज से गेट रिड करने वाले हैं। मगर यहाँ पे टीनिया को रोते हुए अली को देख के बुरा लगने लग जाता है।
यहाँ पे उसकी माँ प्रॉमिस करती है कि सारी चीज़ सही रहेगी, जिसके बाद उसकी माँ नाइफ से स्ट्राइक कर देती है, मगर यहाँ पे टीनिया उसको नाइफ को ब्लॉक कर देती है खुद को बीच में लाके, और उसको खुद इंस्टेंट स्टैब हो जाता है। ये चीज को देख के टीनिया की माँ काफी ज्यादा हॉरिफाइड होती है जब टीनिया जमीन पे जाके गिर जाती है एली के ऊपर। जब खून निकलने लगता है तो वो चीज डायरेक्टली एली के मुंह के अंदर चली जाती है। और जब यहाँ पे टीनिया के फादर और उसका भाई अंदर आता है कमरे में तो वो देखते हैं कि उसके माँ के हाथ में वेपन है और टीनिया मर गई है। तब तक यहाँ पे हम देख पाते हैं कि एली की जो चोट है वो ठीक हो रही है और उसकी जो आंखें हैं वो एकदम ही फुल ह्यूमन फॉर्म में चेंज हो गई हैं। यहाँ पे वो किसी तरह से अपने आप को खड़ा करके उसकी माँ को आवाज देती है और देख के लगता है कि वो अब नई टीनिया है और मूवी खत्म हो जाती है। अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो then do like the video, subscribe to my channel, share it with your friends and don't forget to follow me on Instagram. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.